Hello everyone, my name is Amey and you are watching Utkarsh classes. आज मैं आपके लिए लेके आया हूं एक बहुत ही सुंदर सा छोटा सा वीडियो जिसके अंदर हम लोग बात करने वाले हैं Commonwealth Games 2022 की। बहुत ही अच्छी बात यह है, याद करने के लिए आपके लिए आसानी होगी कि 2022 में होने वाला कॉमनवेल्थ गेम जो है उसका एडिशन भी ट्वेंटी सेकेंड ही है। तो आपको C W G twenty two, C W G twenty two अगर कहीं लिखा हुआ दिख जाए तो आप ये मान के चलिए कि ये 2022 में हो रहा है और ये ट्वेंटी सेकेंड एडिशन भी है। तो याद करने के लिए ये आपके लिए बहुत आसान होगा। अगर हम लोग बात करें कि ये हो कहां पे रहा है तो आपको यहां पे नाम दिख रहा होगा, Birmingham के अंदर हो रहा है। ये है कहां पे? इंग्लैंड के अंदर। तो आइए चलिए शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को, जिसके अंदर आपको काफी सारी इंफॉर्मेशन मिलने वाली है। हालांकि ये कॉमनवेल्थ गेम अभी शुरू हुए हैं, अभी खत्म नहीं हुए हैं, तो हमारे पास में विनर्स के लिस्ट या फिर जितने भी एथलीट्स हैं जो कुछ ना कुछ मेडल लेके आ रहे हैं उनकी लिस्ट हमारे पास में अभी नहीं होगी। तो 8 तारीख को हम लोग फिर से मिलेंगे और आपको कंप्लीट टैली और जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बन सकते हैं उन सब के बारे में भी बताएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। फर्स्ट स्लाइड सिंपल सा, यहाँ पे होस्ट कंट्री यहाँ पे कौन है? इंग्लैंड है। जानते हैं आप लोग इंग्लैंड क्यों होस्ट कंट्री है, क्योंकि हर साल, हर साल तो नहीं होता है, हर 4 साल पे होता है। Commonwealth Games जो है हर बार अलग-अलग जगह पे होते हैं। इंग्लैंड के अंदर इस बार हो रहा है और वो भी इंग्लैंड की Birmingham सिटी के अंदर हो रहा है। अब एक और चीज मैं आपको बता दूं, जो इसका हेडक्वार्टर है कॉमनवेल्थ गेम का वो भी इंग्लैंड के अंदर ही है। क्यों? क्योंकि कॉमनवेल्थ जो है, C W G Commonwealth Games जो है, इसके अंदर वो कंट्रीज पार्टिसिपेट करती हैं जो कि कभी ना कभी ब्रिटिश कॉलोनी या फिर इंग्लिश कॉलोनी रह चुकी हैं, जो कि कभी ना कभी इंग्लिश दास्तान के अंदर या फिर उनके गुलाम रह चुकी है। तो हालांकि काफी लोग इससे बहुत ज्यादा खुश नहीं रहते हैं, बट ये क्या है, एथलेटिक्स के लिए तो अगर कोई चैंपियनशिप हो या फिर कोई टूर्नामेंट हो तो उनके लिए तो एक त्योहार की तरह होता है, क्योंकि वहां पे अपने स्पोर्ट्स को अच्छे से दिखाने का मौका मिलता है। तो देखिए जहां से क्वेश्चन बन सकते हैं वो ये स्लाइड बहुत इंपॉर्टेंट है। क्यों? सबसे पहले हमें देखना होगा कि ये ट्वेंटी सेकेंड एडिशन है Commonwealth Games का, जो कि हो रहा है 2022 के अंदर, और इंग्लैंड के अंदर ये थर्ड टाइम हो रहा है। अगर आपसे पूछा जाए कि इंग्लैंड के अंदर कौन सा टाइम हो रहा है तो थर्ड टाइम हो रहा है, ये आपको याद रखना है। मोटो इस गेम का जो है वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, गेम्स फॉर एवरीवन। मोटो जब भी कोई बड़ा टूर्नामेंट होता है तो उसका मोटो याद रखना बहुत जरूरी है। साथ ही साथ मोटो के साथ में एक इंपॉर्टेंट चीज, मैस्कॉट को भी याद रखना है। मैस्कॉट इस बार है पेरी। यहां पे आप देख पा रहे हैं पेरी जो हमारा, अ, Commonwealth Games 2022 या फिर ट्वेंटी सेकेंड एडिशन है, उसका यहां पे मैस्कॉट है। उसके अलावा टोटल जो पार्टिसिपेंट्स हैं ये 5000 प्लस हैं, टू बी स्पेसिफिक 5045, 5045 एथलीट्स जो हैं वो पार्टिसिपेट करने वाले हैं। और अगर इतने सारे एथलीट्स पार्टिसिपेट करेंगे तो 280 इवेंट्स होना जरूरी है। बहुत ज्यादा इवेंट भी हो रहे हैं इस बार, और 280 जो इवेंट होने वाले हैं ये टोटल 20 स्पोर्ट्स में से होंगे। 20 स्पोर्ट्स में 280 इवेंट, थोड़ा सा समझाइए सर, होता क्या है? जैसे मान लीजिए रनिंग को अगर मैं एक स्पोर्ट काउंट करता हूं तो इसके अंदर 100 मीटर, 200 मीटर, 400 मीटर, रिले, मैराथन, ये सारे के सारे इवेंट हो जाएंगे। ठीक इसी तरह और मेंस और विमेंस में अलग होंगे। इसी तरीके से टोटल 20 स्पोर्ट्स हैं पर इवेंट 280 हो जाएंगे, ये आपको ध्यान रखना होगा। पेरी जो है वो मैस्कॉट है, ये हमें याद रखना ही है। अब सिटी और कंट्री तो हम लोगों ने देख ली, स्टेडियम कौन सा है, वेन्यू कौन सा है, तो अलेक्जेंडर स्टेडियम के अंदर ये सारे के सारे इवेंट होने वाले हैं जिन इवेंट की हमने यहाँ पे बात की है। नेक्स्ट देखते हैं हम लोग इसकी टाइमलाइन क्या रहेगी। 28 जुलाई से 8 अगस्त। क्लैट का अगर हम लोग देखते हैं, क्लैट के बारे में देखते हैं तो क्लैट को डेट से बहुत प्यार है, इसलिए डेट को याद करना आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाएगा। इनॉग्रेशन कब हुआ? 28 जुलाई को। खत्म कब होगा? 8 अगस्त 2022 को। वेरी इंपॉर्टेंट। नेक्स्ट चलते हैं हम लोग, ये है हमारे साथ में इंग्लैंड की महारानी, क्वीन ऑफ इंग्लैंड। इनके हाथ में है क्या? एक टॉर्च टाइप का, इसको लेके दौड़ रहे हैं सब लोग। अब तो खैर दौड़ खत्म हो गई है। और एक रिले चलाया जाता है, एक एडवर्टाइजिंग कैंपेन की तरह काम करता है, जो कि एक छोटा मोटा कस्टम भी आप मान सकते हैं। तो ये इंग्लैंड की महारानी है, चूंकि इंग्लिश धरती पे हो रहा है, इंग्लैंड के अंदर हो रहा है, तो लास्टली इन्हीं के हाथ से ये रिले खत्म होगा। चलिए अब अगर इंडियन प्लेयर्स की बात करें, टोटल प्लेयर्स तो 5000 प्लस हैं, इंडियन प्लेयर्स रहेंगे इस बार 200 प्लस। याद रहे कि हमारे Olympic gold medalist javelin thrower Neeraj Chopra जो है इस बार पार्टिसिपेट नहीं कर पाएंगे, जो कि बुरा है एक तरह से, बट फिर भी 200 प्लस हमारे इंडियन एथलीट्स गए हैं, जिसके अंदर इन सारे गेम्स के अंदर हम लोग पार्टिसिपेट करने वाले हैं। क्लियर है? नेक्स्ट देखिए, अगर हम लोग हिस्ट्री की बात करते हैं तो इंडिया का जो फर्स्ट गोल्ड मेडल है वो कहां से आया? मिल्खा सिंह लेके आए। कब लेके आए? 1958 के अंदर। ठीक है, तो ये फर्स्ट इंडियन गोल्ड मेडलिस्ट हैं। और आज तक अगर देखा जाए इंडियन टेली को तो 502 मेडल्स हमने जीते हैं। काफी ज्यादा अच्छा परफॉर्मेंस हमने दिया है, प्रदर्शन हमने किया है। कॉमनवेल्थ गेम्स एक ऐसा प्ले ग्राउंड है जहां पे हम लोग काफी अच्छा परफॉर्म करते हैं और वर्ल्ड लेवल पे अच्छे से अच्छे एथलीट्स आते हैं जो कि पार्टिसिपेट करते हैं। अगर इसके अंदर देखा जाए तो 502 मेडल्स हमारे कैसे बने, जिसमें 181 तो गोल्ड मेडल हैं, 173 सिल्वर मेडल हैं और ब्रॉन्ज मेडल हैं 148। इनको मिला के अगर हम लोग देखते हैं तो हमारे 502 मेडल्स खत्म टोटल हो जाते हैं। अब अगर देखा जाए तो पूरे के पूरे ओलंपिक टैली के अंदर हम लोग फोर्थ पोजीशन के ऊपर आते हैं मेडल्स के अंदर। सबसे ज्यादा वैसे ऑस्ट्रेलिया के पास में है। चलिए, अब पहला कॉमनवेल्थ गेम कब हुआ था? 1930 के अंदर हुआ था। याद रखना है कि 1942 एंड 1946 के अंदर कोई कॉमनवेल्थ गेम नहीं हुआ था। कारण क्या था? Second world war.
सेकेंड वर्ल्ड वॉर, जब पूरी दुनिया लड़ाई कर रही थी, बैटल ही बैटल, लड़ाई ही लड़ाई, वॉर ही वॉर, हर जगह लड़ाई चल रही थी, तो उस टाइम में ऐसा कोई बड़ा इवेंट करवा पाना मुश्किल था, इसलिए 1942 और 1946 का कॉमनवेल्थ गेम नहीं हुआ था। अब देखिए पहला जो कॉमनवेल्थ गेम है वो हुआ कहां पे था? हैमिल्टन, जो कि कनाडा में है, और इसका हेड ऑफिस जो है वो इंग्लैंड के अंदर है। Commonwealth Games का इंग्लैंड के अंदर होना वाजिब भी है। क्यों वाजिब है? क्योंकि Commonwealth Games जो है वो कॉमनवेल्थ कंट्रीज के बीच में होता है। कॉमनवेल्थ कंट्रीज कौन सी? जिसके ऊपर कभी ना कभी इंग्लैंड ने रूल किया हो। इंडिया भी उसका पार्ट रहा है, इंडिया ब्रिटिश कॉलोनी रहा है, तो इसलिए इंडिया भी पार्टिसिपेट कर रहा है। चलिए अब देखिए जो इंडियन विमेन्स क्रिकेट टीम है ये भी इस बार पार्टिसिपेट करने वाली। क्यों? क्योंकि फर्स्ट टाइम ऐसा हो रहा है कि जो टी ट्वेंटी विमेन्स क्रिकेट है वो भी Commonwealth Games का पार्ट है, तो ये ऐसा फर्स्ट टाइम हो रहा है और इंडियन टीम भी गई है, तो ये भी देखना हमारे लिए काफी इंपॉर्टेंट होगा कि एक अच्छी तगड़ी मजबूत टीम क्या जाके मेडल लेके आ सकती है या नहीं। तो काफी अच्छा है। इंडिया किसमें फॉल करेगा? इंडिया फॉल करेगा ग्रुप ए के अंदर। दो ग्रुप बनाए गए हैं, group A and group B. India के साथ में ग्रुप ए में कौन रहेगा? ऑस्ट्रेलिया, पाकिस्तान एंड बारबाडोस। और अगर ग्रुप बी की बात करते हैं तो इंग्लैंड, न्यूजीलैंड और साउथ अफ्रीका के साथ में श्रीलंका भी रहेगा। हालांकि श्रीलंका के अंदर इकोनॉमिक क्राइसिस बहुत अच्छी है, पर जज्बे को सलाम है। जो विमेंस टीम है श्रीलंकन क्रिकेट की, वो भी इसके अंदर पार्टिसिपेट करने वाली है। अब लास्ट एक क्वेश्चन जो अभी बन सकता है वो है कि अगला कॉमनवेल्थ गेम कहां पे होने वाला है। अभी से डिसाइड हो चुका है, क्योंकि ये इतना बड़ा जब ऑर्गेनाइजेशन होता है, इतना बड़ा जब इवेंट हम लोग ऑर्गेनाइज करते हैं, तब हमें पहले से तैयारी करनी पड़ती है। तो ये होने वाला है विक्टोरिया के अंदर, और ये जो ट्वेंटी थर्ड एडिशन है ये होगा 2026 के अंदर। अब ये विक्टोरिया कहां पे है? ये है ऑस्ट्रेलिया के अंदर। और इसी के साथ में मैं खत्म करता हूं अपने इस छोटे से क्रिस्प वीडियो को। ऐसे वीडियोस आपके पास में आते रहेंगे और वापस हम लोग एट्थ अगस्त को इसी कॉमनवेल्थ गेम के जितने भी जो भी टॉप मेडलिस्ट हैं या फिर जो भी क्वेश्चंस बन सकते हैं इंडिया की तरफ से अगर कोई जीतता है तो वो सारी चीजें भी हम आपके लिए लेके आएंगे। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। जुड़े रहें हमारे साथ और अगर वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक करें और अपने दोस्तों को भी बताएं कि एक इवेंट में से इतने सारे क्वेश्चंस निकल के आ सकते हैं। फिर मिलते हैं, धन्यवाद।